हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। सेकंड फेज में जो आपका एग्जाम होगा 13 से 20 जून के बीच में, SSC MTS expected question करेंगे 13 से 20 जून सेकंड फेज एग्जाम के लिए। 26 मई को कोई भी पेपर नहीं है। ये वीडियो लेकर आया हूँ जिनका भी 13 से 20 जून के बीच में सेकंड फेज में एग्जाम है उनके लिए। जितने भी क्वेश्चन करवाऊंगा इस वीडियो में सारे क्वेश्चन याद कर लीजिएगा, क्योंकि 100% गारंटी के साथ बोल रहा हूँ यही प्रश्न आएगा आपके सेकंड फेज जो कि 13 से लेकर 20 जून के बीच में होगा। जिस भी दोस्तों ने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, जितने भी मेरे प्यारे दोस्त वीडियो को देख रहे हो, एक साथ लाइक बटन को दबा दो, जितना हो सके वीडियो को शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करके ऑल पे सेलेक्ट करने से सारी नोटिफिकेशन मिलेगी mts की। तो चलिए पहले क्वेश्चन से शुरू किया जाए। फर्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है कि कानून के समान जो संरक्षण है वो वाक्य कहाँ से लिया गया है। कानून के समान संरक्षण वाक्य हमने अमेरिका से लिया है, अमेरिका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, फरवरी 1928 में आयोजित सर्वदलीय सम्मेलन के अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे एम ए अंसारी। बिल्कुल ऐसे क्वेश्चन आपके 2 मई से 19 मई के एग्जाम में पूछे गए थे और 13 जून से लेकर 20 जून के बीच में जो सेकंड फेज के mts के एग्ज़ाम हैं जिनका भी, उनमें बिल्कुल यही क्वेश्चन आएगा। तो पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए। अगला क्वेश्चन है, रंगास्वामी कप का संबंध किस खेल से है? तो हॉकी खेल से है, हॉकी राइट आंसर होगा। सारे आंसर याद करते चलिएगा, यही क्वेश्चन आएगा। हाल ही में किस फुटबॉल टीम ने फीफा वर्ल्ड कप 2022 का खिताब जीता है? कतर में खेला गया था, अर्जेंटीना ने जीता फ्रांस को फाइनल में हराकर। अगला क्वेश्चन, 2011 की जनगणना में साक्षरता ज्ञात करने हेतु किस आयु वर्ग के लोगों को सम्मिलित किया जाता है? तो इसका आंसर होगा 7 वर्ष या उससे अधिक आयु के लोगों को। 7 वर्ष या उससे अधिक आयु, यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, बस्तर में डंडारी नृत्य किस त्यौहार पर आयोजित होता है? तो इसका आंसर यहाँ पे टाइप नहीं है, मैं आपको बता देता हूँ, होली इसका राइट आंसर होगा। बस्तर में जो डंडारी नृत्य है ना, ये होली त्यौहार पर आयोजित होता है, होली राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन करते हैं, 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य में महिलाओं में साक्षरता दर सबसे कम है? तो ये है बिहार राज्य में। बिहार में महिलाओं की साक्षरता दर सबसे कम है। अगला क्वेश्चन, कौन table tennis federation of India यानी कि टी टी एफ आई की पहली महिला अध्यक्ष बनी है? तो ये बनी है मेघना अहलावत। मेघना अहलावत राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का चिन्ह क्या चिन्ह निश्चित किया गया था? तो इसका राइट आंसर होगा कमल एवं चपाती या फिर कमल और रोटी। चपाती को ही रोटी बोलते हैं, ध्यान रखिएगा। कमल और रोटी को अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रतीक माना जाता है। अगला क्वेश्चन, संविधान का वह कौन सा भाग है जो संविधान के निर्माताओं के मस्तिष्क और उद्देश्य को प्रतिबिंबित करता है? तो ये है राज्य के नीति निर्देशक तत्व। राज्य के नीति निर्देशक तत्व राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, विधानसभा सदस्यों का निर्वाचन किसकी देखरेख में होता है? तो ये होता है निर्वाचन आयोग की देखरेख में, निर्वाचन आयोग राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत वित्त आयोग का गठन किया जाता है? वित्त आयोग का गठन होता है भारतीय संविधान के अनुच्छेद 280 के अंतर्गत, अनुच्छेद 280 राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, स्वतंत्रता के बाद विकसित किया गया पहला पतन कौन सा था? तो ये था कांडला पतन। कांडला पतन राइट आंसर होगा। इस पतन का निर्माण हुआ था 1950 के दशक में। अगला क्वेश्चन देखिए, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में किस पहलू पर प्रकाश डाला गया? कौटिल्य के अर्थशास्त्र में राजनीतिक नीतियां पहलू पर प्रकाश डाला गया था, राजनीतिक नीतियां राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, सोने के सर्वाधिक सिक्के किस काल में जारी किए गए थे? तो ये किए गए थे गुप्त काल में, गुप्त काल राइट आंसर हो जाएगा। पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए, 100% गारंटी है कि आपका जो 13 जून से लेकर 20 जून के बीच में सेकंड फेज में mts का एग्ज़ाम बाकी है, बिल्कुल ऐसे क्वेश्चन आएंगे, बिल्कुल यही क्वेश्चन आएंगे। वीडियो को जिसने भी अभी तक लाइक नहीं किया है, सबसे रिक्वेस्ट है कि एक साथ लाइक बटन दबाइए, वीडियो का जितना हो सके वीडियो को शेयर भी कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करके ऑल पे सेलेक्ट करने से mts की सारी नोटिफिकेशन पहुंचेगी आपके पास। अगला question, a brief history of time नामक पुस्तक किस वैज्ञानिक ने लिखा? तो ये लिखा स्टीफन हॉकिंग वैज्ञानिक ने, स्टीफन हॉकिंग राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस देश से संबंधित खिलाड़ी करीम बेंजेमा ने इंटरनेशनल फुटबॉल से संन्यास लिया है? तो ये थी फ्रांस देश की खिलाड़ी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, शिव थापा किस खेल से संबंधित हैं? तो इनका संबंध है मुक्केबाजी से, मुक्केबाजी राइट आंसर होगा। जीआईएस में जी का क्या अर्थ होता है? जी का अर्थ होता है जियोग्राफिक, इसका फुल फॉर्म होता है जीआईएस का जियोग्राफिक इंफॉर्मेशन सिस्टम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हरिप्रसाद चौरसिया किस वाद्य यंत्र के लिए प्रसिद्ध हैं? तो इनका संबंध है बांसुरी वादन से, तो बांसुरी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, विजयवाड़ा शहर किस नदी के किनारे पर स्थित है? तो ये आपका आंध्र प्रदेश में है विजयवाड़ा शहर, और ये कृष्णा नदी महाराष्ट्र के सतारा जिले के जोर गांव के पास महाबलेश्वर से निकलता है। हमसे बस इतना पूछा था कि विजयवाड़ा शहर किस नदी के किनारे पे है, तो कृष्णा नदी आपका राइट आंसर था। अगला क्वेश्चन, हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? तो हल्दी घाटी का युद्ध 18 जून 1576 को हुआ था। 18 जून 1576 राइट आंसर होगा। 18 जून 1576 को मेवाड़ के महाराणा प्रताप का समर्थन करने वाले घुड़सवारों और धनुर्धारियों और मुगल सम्राट अकबर की सेना के बीच में ये युद्ध लड़ा गया था। अकबर की सेना का नेतृत्व इस युद्ध में मान, मान सिंह ने किया था। अगला क्वेश्चन देखिए, किस भारतीय राज्य की समुद्र तटीय सीमा सबसे छोटी है? तो आपको बता दूं दोस्तों, भारत में सबसे छोटी तटरेखा वाला राज्य गोवा है। गोवा राइट आंसर होगा, जिसकी कुल तटीय लंबाई 101 किलोमीटर है। अगर सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य अगर पूछ ले तब आपका आंसर होगा गुजरात। सबसे छोटी तटरेखा वाला राज्य है गोवा और सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य है गुजरात। अगला क्वेश्चन, भगवान पद्म संभव को समर्पित हेमिस त्योहार कहाँ मनाया जाता है? तो ये आपका लद्दाख में मनाते हैं। लद्दाख आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हरित क्रांति का संबंध मुख्यतः किस फसल से है? तो यह है गेहूं से। गेहूं राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, नमामि गंगे परियोजना की शुरुआत कब हुई थी? नमामि गंगे कार्यक्रम एक एकीकृत संरक्षण मिशन है। इसे जून 2014 में केंद्र सरकार द्वारा शुरू किया गया था। तो राइट आंसर होगा जून 2014। इसका उद्देश्य प्रदूषण के प्रभावी उन्मूलन और राष्ट्रीय गंगा नदी के संरक्षण और कायाकल्प के दोहरे उद्देश्य की पूर्ति करना है। अगला क्वेश्चन देखिए, अग्निवलय की उपस्थिति किस महासागर में पाई जाती है? तो ये प्रशांत महासागर में पाई जाती है। प्रशांत महासागर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, सबसे छोटी स्थलीय सीमा भारत के किस देश के साथ है? तो अफगानिस्तान के साथ भारत की सबसे छोटी स्थलीय सीमा लगती है। अफगानिस्तान राइट आंसर होगा। सबसे बड़ी स्थलीय सीमा अगर पूछ ले कि भारत के साथ किसकी लगती है, तब आप कहोगे बांग्लादेश के साथ। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, अमीर खुसरो किस शासक के दरबारी कवि थे? अलाउद्दीन खिलजी के। अमीर खुस खुसरो का संबंध सितार वादन से है और अमीर खुसरो को भारत का तोता ए हिंद की उपाधि दिया गया है। अगला क्वेश्चन, स्वामी विवेकानंद को विवेकानंद की उपाधि किसने प्रदान की थी? स्वामी विवेकानंद को विवेकानंद की उपाधि महाराजा खेतड़ी ने प्रदान की थी। राइट आंसर महाराजा खेतड़ी होगा। अगला क्वेश्चन है, किस नृत्य शैली का उद्गम पूर्वी भारत से है? तो इसका राइट आंसर होगा ओडिसी नृत्य। ओडिसी नृत्य की उत्पत्ति पूर्वी भारत के ओडिशा में हुई है, तो ओडिसी नृत्य राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, बिंबावती देवी किस प्रकार के नृत्य के लिए सुविख्यात हैं? तो ये मणिपुरी नृत्य के लिए सुविख्यात हैं। मणिपुरी नृत्य राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, डांडिया कहाँ का प्रसिद्ध नृत्य है? तो ये गुजरात का प्रसिद्ध नृत्य है। बड़े गुलाम अली किस घराने से संबंधित थे? तो ये पटियाला घराने से संबंधित थे। पटियाला घराना राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, सांची स्तूप का निर्माण किसने कराया? अशोक ने कराया। अशोक राइट आंसर होगा। यह मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में है। अगला क्वेश्चन है, मालगुड़ी डेज के रचनाकार कौन है? आर के नारायण को मालगुड़ी डेज का रचनाकार कहा जाता है।
R K Narayan will be the right answer. अगला क्वेश्चन, नरोपा कहाँ का एक वार्षिक उत्सव है? तो ये लद्दाख का वार्षिक उत्सव है, लद्दाख राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रकूटों द्वारा एलोरा पहाड़ियों से निर्मित गुफा जो है वो कहाँ, गुफा मंदिर कहाँ पे है? तो ये औरंगाबाद में है, Aurangabad will be the right answer. अगला क्वेश्चन, किस भारतीय लेखक ने टू लाइव्स पुस्तक लिखी? टू लाइव्स पुस्तक के लेखक हैं Vikram Seth, Vikram Seth will be the right answer. अगला क्वेश्चन, एस ए आर एस का फुल फॉर्म बताइए। Severe acute respiratory syndrome S A R S का फुल फॉर्म होता है। अगला क्वेश्चन देखिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, खिलाड़ी सोमा विश्वास किस खेल से संबंधित हैं? तो इनका संबंध है एथलेटिक्स खेल से। किस विटामिन में कोबाल्ट होता है? विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट पाया जाता है, vitamin B twelve right answer होगा। अगला क्वेश्चन है, लोहे में जंग लगना किसका उदाहरण है? ऑक्सीकरण राइट आंसर होगा। भागीरथी और अलकनंदा गंगा में कहाँ पर मिलती हैं? देवप्रयाग में मिलती हैं, देवप्रयाग राइट आंसर होगा। संविधान की आठवीं अनुसूची में इक्कीसवें संवैधानिक संशोधन द्वारा कौन सी भाषा जोड़ी गई? आठवीं अनुसूची में इक्कीसवें संवैधानिक संशोधन के द्वारा सिंधी भाषा जोड़ा गया, सिंधी भाषा राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, किस वायसराय के शासनकाल में पहला फैक्ट्री अधिनियम पारित किया गया? लॉर्ड रिपन के वायसराय के शासनकाल में, लॉर्ड रिपन राइट आंसर होगा। क्विक लाइम का रासायनिक सूत्र क्या होता है? सी ए ओ, कैल्शियम ऑक्साइड। मछलियों के यकृत तेल में किसकी प्रचुरता होती है? विटामिन डी की, vitamin D will be the right answer. तो ये है क्वेश्चन आपके सेकंड फेज जो कि तेरह से बीस जून के बीच में होगा। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब के साथ ही एंड कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।